अब इस क्वेश्चन में बोल रहा है three solids of masses m1, m2 and m3 are connected with weightless string in succession and are placed on a frictionless table. If the mass m3 is dragged with a force T, the tension in the string between m2 and m3. तो पहले डायग्राम बना लेते हैं। मान लो ये है हमारा m1, इसके बाद ये है m2 और ये है आपका m3। तीनों का मास हमने लिख लिया m1, m2, m3 और तीनों जो है स्ट्रिंग से कनेक्टेड है। m3 को ड्रैग किया जाता है विद दी force T, ये T force अप्लाई किया इसके ऊपर और इस फोर्स से इसको ड्रैग किया जाता है। हमें जो है टेंशन बतानी है 2 और 3 के बीच में, 2 और 3 के बीच में हमें टेंशन बतानी है। तो मैंने आपको बताया था जहां भी कॉन्टैक्ट पॉइंट होगा टेंशन उससे दूर चलती है। ये आ गया भाई, मान लो ये T डैश, इसके बाद इस पॉइंट पर देखेंगे तो ये T डैश, क्लियर है। अगर यहाँ पर देखेंगे m1 पर तो ये हो गया आपका T डबल डैश, और M, m2 पर देखेंगे इधर तो ये T डबल डैश, ठीक है। अब ये पूरा का पूरा ब्लॉक किस डायरेक्शन में जाएगा, क्योंकि आपका T इस डायरेक्शन में लग रहा है तो पूरा का पूरा ब्लॉक इस डायरेक्शन में मूव करेगा, दैट मीन्स एक्सेलरेशन A आपका इस डायरेक्शन में आ गया, ठीक है। तो अब हम इसको कैसे करेंगे ध्यान से समझेंगे। अब मैं क्या करता हूँ, इन तीनों मासेस को एक कंप्लीट मास मान लेता हूँ। मान लो इन तीनों मासेस को एक कंप्लीट मास मान लेता हूँ। तो कैसे मानेंगे हम इन तीनों, अ, मास को, मान लो ये पूरा का पूरा एक सिस्टम हो गया, ठीक है भाई। अब ये पूरा का पूरा सिस्टम जिसका मास क्या है m1 plus m2 plus m3, और इसके ऊपर फोर्स कितना लगता है T, T force लग रहा है, इसका एक्सेलरेशन कितना है A। तो ये तो बहुत सिंपल हो गया, force is equal to mass into acceleration, that means T is equal to total mass है m1 plus m2 plus m3 और आपका आ गया एक्सेलरेशन A। तो एक्सेलरेशन आपको मिल जाएगा T अपॉन में m1 plus m2 plus m3, तो आपको एक्सेलरेशन मिल गया है। अब इसके बाद हम बात करते हैं T डैश निकालने की, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा है जो m2 और m3 है उनके बीच में जो टेंशन है वो निकालनी है। तो अब इसको इस तरह से कर लेते हैं। देखो मान लो मैंने क्या किया, m1 और m2 को पूरा एक सिस्टम माना आपकी बात, मैंने इसको इस तरह से कर रहा हूं, मैं दूसरे तरीके से कर रहा हूं, कोई इक्वेशन नहीं बनेगी इसमें।
मान लो आपका m1 और m2 एक पूरा सिस्टम है, तो इसके ऊपर टेंशन कितनी लग रही है, T डैश। तो भाई अब यहाँ पर देखेंगे जो टेंशन T डैश है वो किसके इक्वल हो गया, m1 प्लस m2, और इसके अंदर एक्सेलरेशन कितना होगा भाई, सेम एक्सेलरेशन होगा। जब पूरा सिस्टम ए एक्सेलरेशन से मूव करेगा तो आपका m1 भी सेम एक्सेलरेशन से मूव करेगा, m2 भी सेम एक्सेलरेशन से और m3 भी सेम एक्सेलरेशन से मूव करेगा। और ए की वैल्यू हमने निकाली ही है, तो T डैश कितना आ गया, m1 प्लस m2, और आपका एक्सेलरेशन है T अपॉन में m1 प्लस m2 प्लस m3। तो यहाँ से T डैश की वैल्यू आपको मिल गई। तो आप यहाँ देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन सही है, m1 प्लस m2, m1 plus m2 third option, m1 plus m2 into T upon में m1 प्लस m2 प्लस m3। क्लियर है? तो आपका थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन में ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको इस क्वेश्चन का जो कॉन्सेप्ट है अच्छे से समझ में आया। अगर कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आया तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। तो चलिए मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में।